आप देख रही है MNS News, सच ज़रूरी है नमस्कार मैं अब इसे एक दूबे MNS News में आप सभी का स्वागत करता हूँ आईए देखते हैं आज की कुछ खास खबरे नकली बंदुग दिखाकर लूटने का प्रयास दो आरोपी गिरफतार नकली बंदुग दिखाकर दो लोगों ने एक दो पहिस सवार को लूटने का प्रयास किया यह घटना सनिवार को राग साड़े दस बजे फुलवावंगी से महागाओं के बीच हुई पुलीस ने सिग्र कारवाई कर दो आरोपियों को राग साड़े एक बजे गिरफतार किया आरोपियों में राहुल भाले राव बीस और आकास मिनार से 22 का मावेस है नकले बंदोग दिखा कर दो लोगों ने एक दो पहिया सवार को लूटने का पड़ियास किया यह घटना शनिवार को राग साड़े दस बजे फुल साबके से महागाओं के बीच की है पुलिस ने शुक्र कारवाई कर दो आरोपियों को रात देर बजे पर गिरफतर किया आरोपियों में राहुल भाले राव और आकास मिरासी का समावेश है शनिवार को रात दस बजे तहसील के दो लोग महागाओं से अपने गाओं की और वापस चा रहे थे इस वरान आरोपियों ने भाव पार्टी के पास उन्हें रोप कर बंदुग के दिखाऊ बंदुग के दम पर उन्हें लूटने का परयास किया थेंबी के इन लोगों दुआरा शुर मचाने से दोनू आरोपी वहाँ से भाग लिकले दोनों आरोपी महाकाल की ओर भागते हुए रास्ते में डॉक्टर अमर मौते वार के घर में किराय से रहने वाले सचिन को नादिल के बुलेट का हैंडल लॉक और वारिंग तोर कर उनकी बुलेट अपनी साथ ले गए इस दोरान एक प्रोसी के शोर मचाने पर भी वा वुलेट लेकर भागे दोनों आरोपियों ने इस घटना से परव रादन वजे महागाओं बस थाना परिसर में नकली पिस्टॉल दिखा कर हंगाओं मचाने का परियास किया था इस सभी घटनाओं की जानकारी मिलते ही उमर खेड में शांती समीथी की बैठक में उपस्ति थानेदार विलाज चोहान शुगर महादेव पहुंचे उन्होंने प्रिस दल को आरोपियों की तलाश में भेजा है इसे साथ खास कबरों को यहीं भी राम देते हैं नमस्कार यह है MNS News निट पर और आप देख रहे हैं MNS News